प्रुदय कमलमध्य राजितं निर्विकल्पं सद सद खिल भेदाती तमेक स्वरूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं विमलपरमहंसं रामक्रिष्णं भजामहा विमलपरमहंसं रामक्रिष्णं भजामहा भगवत गीता विषये श्री रामक्रिष्णह मास्टरम् चनकदाल खादनात राखालस्य अग्निमान्द्यम अभवत। अतहा केवलं सात्विकाहारं स्वीकरोतिचेत वरं एतस्य विषये त्वया भगवत गीतायां न पठितम्वा त्वं भगवत गीतां पठसिखलू मास्टरह पठितवानस्मी तस्मिन युक्ताहारस्य विषयह उक्ताह अस्ति सात्विकाहा आहारह राजसिकाहा आहारह तामसिकाहा आहारह इत्यादीनाम सर्वेशाम विषयाह तत्रसंति श्री रामकृष्टनह तव समिल पे भगवत गीता पुस्तकमस्तिवा मास्टरह अस्ति श्री रामकृष्टनह भगवत गीतायाम सर्वशास्त्रानाम सारह अस्ति मास्तरह तस्याम विविधाह भगवत साक्षात कारप प्राप्तिमार्गाह उक्ताह संति भवान पी ज्यान भक्ति कर्मध्यानेही विविधा मार्गेही भगवंतं प्राप्तुम् शक्यते इती वदति श्री रामक्रिष्टनह कर्मयोगस्य अर्थहा कहा कर्मयोगस्य अर्थहा सकल कर्मनाम फलं भगवते अर्पडियम इति मास्तरह आम भगवत गेतायाम अहम तत पठितवानस्मी त्रिविधा कर्मानी अपी भगवत गेतायाम उत्तानी संती श्री रामक्रिष्टनह तानी त्रिविधा कर्मानी कानी मास्तरह तानी ब्रह्मः ज्ञानार्थं क्रियमानानी कर्मानी लोकशिक्षनार्थं क्रियमानानी कर्मानी स्वस्य स्वभावान गुणं क्रियमानानी कर्मानी च इति पूर्वेध्युहु मास्टरह परमहम्सस्य आरोग्यस्थितिम् आवेधयितुम् डाक्टर सर्कारस्य ग्रिहं गतवानासीत। इदानीम् तद्विषये मास्टरं परमहम्सह पृच्छनस्ति। श्री रामक्रिष्णाह यहा किम किम प्राचलत।